बाबा के साथ का बहुत ही प्यारा अनुभव सौ काम छोड़कर थोड़ा सा समय निकाल कर ज़रूर सुनिए और सुनाइए और इस अनुभव के सुनने से आपके अंदर परमात्मा के प्रति श्रद्धा, परमात्मा के प्रति प्यार, परमात्मा के प्रति विश्वास बढ़ेगा और यही विश्वास हमारे जीवन को सफल बनाने में मदद करता है, हमारे आत्मबल को बढ़ाता है और आत्मशक्ति के होने से ही हमारा जीवन जो है सरल हो जाता है। आत्मा का ज्ञान परमात्मा हमें देते और आत्मा का बल हमें मिलता, जिससे ही फिर हमारा जो कर्म है, जो हम कर्म करते हैं, कर्म में रहते हुए किस तरह से हम बंधन नहीं समझते और हर कर्म को हम हर्ष, हर्षोल्लास के साथ करते तो यह सब बाबा हमें ज्ञान देते हैं। तो आप ज़रूर सुनिए। ओम शांति। आज फिर एक बहुत ही बाबा के साथ का सच्चा अनुभव। बाबा ने किस तरह से गृहस्थ में रहते हुए बिना सेंटर जाए, बिना मधुबन जाए, बिना किसी वरिष्ठ राजयोगी या कोई राजयोगिनी या कोई बीके भाई बहन के पास जाए, उस गॉड फादर परम पिता परमात्मा शिव निराकार मीठे मीठे बाबा ने कैसे घर बैठे अपना ज्ञान दिया और किस तरह से सेवा के निमित्त चुना। यह बहुत ही प्यारा और एकदम प्योर सच्चा, सौ प्रतिशत सच्चा अनुभव मैं खुद का आपके साथ अनुभव करूँगी। तो आप सभी ज़रूर इस अनुभव को सुनने के साथ साथ बाबा का साथ लीजिए। इस संसार में हर एक को उस परमात्मा के साथ की बहुत बहुत आवश्यकता है और इसीलिए मैं आप सभी के साथ में यह ज़्यादा से ज़्यादा अनुभव करना चाहूँगी। हर एक छोटा बाबा के साथ का अनुभव साझा बीच बीच में करते रहूँगी। तो मैं अपना अनुभव आपके साथ साझा करती हूँ। 2008 से मैं जो हूँ गल्फ़ कंट्री में रहती हूँ, दोहा में। और 2008 में तो मैं बाबा के ज्ञान में नहीं आई थी, मेरा लौकिक नाम उमा है, मैं एमपी से बिलोंग करती हूँ। मुझे 2008 में तो दूर दूर तक बाबा का कुछ भी जी भी नहीं पता था, ज्ञान का जी नहीं पता था, बाबा का भी नहीं पता था। लेकिन मैं भक्ति में जो ज़्यादा इष्ट जो मेरे मैंने भक्ति में बनाए थे वो मेरे हनुमान जी, सबसे ज़्यादा मैं उनको ही पूजा करती थी। इष्ट जैसे हर तरफ तू ही तू है ना, किसी किसी को कृष्ण, ऐसे मुझे हर तरफ हनुमान ही हनुमान दिखाई पड़ते थे। जब मैं ज्ञान में नहीं थी तब मुझे रात में बहुत गंदे गंदे सपने आया करते थे। मैं रास्ता भटकी हुई रहती थी और रास्ता भट सपने में ही रास्ता भटक जाती थी और बहुत गंदे जगह में चले जाती थी। और जिससे भी मैं घर का रास्ता, घर का पता पूछती थी, कोई भी मुझे घर का रास्ता ना बताए, मुझे भटका देते थे, बहुत ही गंदे जगह का एड्रेस दे दिया करते थे। ये सपना मेरे साथ कम से कम कई वर्षों तक लगातार चला और वो सपना मुझे कुछ भी इसके पीछे का राज नहीं पता और अभी भी शायद नहीं पता, लेकिन जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि ये ज्ञान की ओर मुझे खींच कर लाता था। और उस सपने का एक जो सबसे ज़्यादा दिखाई देता था वह था कि मुझे सबसे ज़्यादा सांप, स्नेक्स दिखाई देते थे। और वो स्नेक ऐसे दिखाई देते थे कि बिल्कुल मुझे एक इंच भी जगह नहीं रहती थी चलने की। अगर मैं छत पे चढ़ जाऊँ तो छत पे वही वही दिखाई देते थे, मतलब पूरा इतना घना, जैसे कि हमारे सर पर बाल रहते हैं ना, इतने घने रहते थे वो। और मैं इतना डरती थी कि रात में मैं सोना, रात रात भर जागा करती थी। लेकिन 2012 में मेरा छोटा बच्चा जो बॉर्न होने के बाद में एक साल का करीब हुआ, 2013 में मेरी लौकिक माँ के साथ में कभी-कभी मुरली जाया करता था, तो उस समय मुझे <laughs> मुरली का एम भी नहीं पता था। तब मैं थोड़ा बच्चा है, चलो मम्मी कहीं जाती हैं, ऐसे ही कुछ सत्संग में जाती होंगी, ऐसे सोच करके मैं चलो बच्चा जा रहा है, खुश है, जाता है, चला जाता है, तो नानी के साथ में जा कर के सुना करता था। तब तक भी मुझे कुछ भी इस बारे में कुछ आइडिया नहीं था। मैं तो भक्ति में हनुमान को ही सब मानती थी। फिर आ, ऐसे धीरे धीरे जब मैं यहाँ गल्फ़ में रहती तो कुछ अच्छे अच्छे जैसे हमारे शिवानी बहन हैं, जैसे हमारे बीके कमल भाई जी हैं, जैसे सूर्या भाई जी हैं और आ, हमारे जो हैं शीलू बहन हैं, इनके यूँ ही मैं चलाया करती थी तो वीडियो दिखते थे। हमारे उषा दीदी हैं, इन सब के वीडियो को मैं देखा करती थी तो मुझे उसमें बड़ा अच्छा लगता था और उनको सिर्फ मैं सुनती नहीं थी, उनके पॉइंट्स को मैं बड़ा ध्यान से सुन करके मनन चिंतन किया करती थी और कुछ एक पॉइंट्स को मैं अपने में लाइफ में अप्लाई भी किया, फॉलो करना शुरू करती थी। धीरे धीरे मुझे मुरली पर ध्यान गया और मुरली भी जब मैं शुरू शुरू में मैंने बड़ा मजाक बनाया, मुझे नहीं पता था एक्चुअल में कौन है। हमारे आ, इंडिया में लौकिक हाउस के बगल में काफ़ी समय से एक बहन ज्ञान में चल रही हैं, वो कहा करती थी कि कोर्स कर लो, आते हो तो कोर्स कर लो। मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, नहीं रहता था, इस तरह से मैं अवॉइड कर देती थी। और वो बहन बताया भी करती थी कि हम मुरली जा जाते हैं और कहा करती थी कि विनाश होने वाला है तो भगवान मुरली चलाते हैं, तो हमें बड़ा अजीब लगता था और बहुत ही अंदर से उनके ऊपर मैं कहना चाहिए कि मज़ा जैसा उड़ाने का अंदर से चलते थे संकल्प। तो फिर कब बाबा ने हमें ज्ञान में ले लिया, कब बाबा ने हमें ये निमित्त बना दिया, कब बाबा ने हमें आत्मा का ज्ञान दे दिया, सच पूछो तो एग्जैक्टली मुझे कुछ भी नहीं पता। सच पूछो तो बाबा के इस ज्ञान को लेकर के, ये वाईफाई ज्ञान, वाईफाई बाबा, वाईफाई रहने वाला, वाईफाई के द्वारा ज्ञान देने वाला उस परमात्मा ने मुझे कब अपना इतना प्यारा बच्चा गृहस्थ से चुन लिया, एक परिवार में रहने वाली बहन को अपना बच्ची बना करके चुन लिया। सच पूछो तो मुझे कुछ भी याद नहीं है। और सही मायनों में मैंने मुरली शुरू की अठारह में मुझे एकदम ब्लाइंड फेथ हुआ, क्योंकि मेरा जो बड़ा बेटा था वो फर्स्ट फ्लोर से गिरा और उसको बाबा ने अपनी गोद में फूल के समान झेल लिया और उसको बहुत अच्छे तरीके से बाबा ने पालना दी और उसकी बाबा रक्षक बन कर के रक्षा कर उसे अपना बच्चा तो बाबा का ही था तो बाबा ने ही संभाला, बाबा ने ही बचाया और बहुत अच्छा मस्त है, एकदम बहुत ही अच्छा है, कोई उसको प्रॉब्लम नहीं है, तो वो तो बाबा ने ही उसे वापस किया। तो उस टाइम से मुझे ब्लाइंड फेथ हुआ 2018 से। और फिर जब कोरोना आया 2019 जनवरी में तो शुरू हो गया था, लेकिन हमारे यहाँ तो जो है मार्च अप्रैल में थोड़ा आया। तब से मैं मुरली घर में पढ़ा करती थी, ऐसे ही डेली पढ़ती थी, सुना करती थी, फ़ोन पर सुना करती थी ऐप्स में।
तो फिर मुझे एक, मैंने बाबा को पहले लिखा, मैंने कहा बाबा मैं आपका क्या मुरली पढ़ सकती हूँ? तो मैंने बाबा को बाकायदा चिट्ठी में लिखा और वो डेट भी आ, मैं कभी चिट्ठी भी ज़रूर आप सबको ये सामने दिखाऊंगी। तो वो चिट्ठी में मैंने करीब करीब मार्च 21 या ट्वेंटी सेवेंथ को नाइनटीन में लिखा कि बाबा मैं जो हूँ सेवा करना चाहती हूँ या मुरली में लाइफ चलाना चाहती हूँ। तो आप यकीन करिए वो मैंने लिखा तो फिर अप्रैल मई में मैंने पहली जो है मुरली चलाई और शुरू शुरू में कुछ भी कोई ऐसे रिप्लाई नहीं आता था, कोई नहीं सुनता था, ज़ीरो चलता था और उस समय उतना अच्छा होता भी नहीं था क्योंकि शुरू शुरू का नया नया एक्सपीरियंस था, कुछ पता नहीं था, कोर्स भी नहीं किया था। फिर लेकिन बाबा का क्या है कि हम कई भाई बहन मुरली जो है मिस करते हैं, सुनते नहीं हैं। तो मुरली बाबा चलाते हैं हम बच्चों के लिए, वो जो तीन पेज ढाई पेज की डेली जो बाबा मुरली लिखते हैं, जो बच्चों को पत्र लिखते हैं, वो ही उसमें ही सारे कोर्स, आत्मा का ज्ञान, इस मनुष्य सृष्टि रूपी चक्र का ज्ञान, झाड़ का ज्ञान, बाबा का ज्ञान, बच्चों का ज्ञान, आदि मध्यांत का ज्ञान, सब बाबा मुरली में बताते हैं। और बाबा कहते भी हैं कि आप सात रोज का कोर्स कर लो तो फिर आपको कहीं भी दुनिया के किसी भी कोने में रहो, बस मुरली सुनते रहो, बाबा की पढ़ाई बिल्कुल टिल लास्ट मोमेंट तक, जब तक आपका जीवन है तब तक आप उसे नहीं छोड़ो। तो देखिए, यकीन करिए कि बाबा ने अभी तक भी मुझे एक मौका नहीं मिला है कि मैं मधुबन जा पाऊँ। अभी भी मैं मधुबन नहीं गई और मैं मधुबन ना जाने के बावजूद भी बाबा ने मुझे अपना बच्चा तो बनाया ही, साथ में बाबा ने मुझे इतनी बड़ी सेवा का निमित्त आत्मा चुना। वाह बाबा वाह, वाह ड्रामा, वाह वाह मेरा भाग्य, वाह वाह रे दुनिया, वाह वाह बाबा वाह वाह ईश्वरीय परिवार, वाह रे बाबा के बच्चे, वाह रे भाग्य विधाता, जो आपने मेरा भाग्य ऐसी ड्रामा से चुना जो मैंने कभी सपने में नहीं सोचा था कि बाबा का मैं जो आ, मुरली का एम, बाबा का बी, ज्ञान का जी, जिसके बारे में मुझे नहीं पता था, जो बाबा ने बैठे बैठे मेरे घर को मधुबन सा सजा दिया, मेरे मन को मधुबन सा बना दिया और हर कदम, हर पल, हर क्षण बाबा इतने अच्छे अच्छे अनुभव कराता है कि आप सोच करके, सुन करके दंग हो जाएंगे, शौक हो जाएंगे। और मैं इसीलिए एक्सपीरियंस साझा कर रही हूँ ताकि जो भी इस संसार में दुखी आत्माएं हैं, जो भी इस संसार में दुखी दुख से हैं, दुख, इतने दुखी हैं कि हर पल उन्हें लगता है कि मैं शरीर छोड़ दूँ, जान दे दूँ। ऐसी कुछ आत्माओं के लिए ये बहुत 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 जो है आत्मबल इकट्ठा करता है। और आप भी इस तरह से बाबा का साथ लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इन अनुभवों को साझा करिए। आप अपने भी साझा अनुभव करते रहिए ताकि हर एक दुखी आत्मा को उस परमात्मा से संबंध जोड़ने का मौका मिले। हर एक आत्मा उस परमात्मा को पहचाने, हर एक मनुष्य आत्मा उस परमात्मा के साथ का अनुभव करे और अपना जो भी बचा हुआ जीवन है उसे सुख में व्यतीत करे। अच्छा, शुक्रिया, शुक्रिया बाप दादा, शुक्रिया बाबा, ओम शांति। सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। सब सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें और बाबा का यूं ही साथ आपको मिलता रहे और आप यूं ही सदा सुखी रहें, खुश रहें, प्रसन्न रहें, अंदर से बाहर से नहीं, अंदर से भरपूर रहें, बाहर से रहने का तो दिखावा ही है। अच्छा, ओम शांति।